हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस video me hum बात करने वाले हैं gearbox के बारे में। gearbox क्यों यूज होता है, gearbox ka kya kaam hai और gearbox में दिए गए रेशियो का क्या मतलब है, gearbox में दिए हुए gear ratio का क्या मतलब होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं gearbox ka kya kaam hai. तो gearbox का काम होता है स्पीड रिड्यूस करना, साथ में टॉर्क इंक्रीज करना। यानी कि सीधी सी आपको एक एग्जांपल बताता हूं। हम जब भी किसी gearbox को यूज करते हैं तो उसके साथ में मोटर लगा रहता है। हम मोटर के आउट मोटर का जो आउटपुट आरपीएम है बहुत ज्यादा होता है, 900 आरपीएम, 1000 आरपीएम, 1400 आरपीएम और 1450 आरपीएम और ज्यादा भी हो सकता है। इतना हाई आरपीएम होने की वजह से हम उसे डायरेक्टली नहीं यूज कर सकते हैं इक्विपमेंट के साथ, क्योंकि हमको उतना टॉर्क नहीं मिलेगा, क्योंकि स्पीड से टॉर्क जो है इन्वर्सनली प्रोपोर्शनल रहता है। स्पीड ज़्यादा होने से टॉर्क कम होता है, जबकि स्पीड कम होने से टॉर्क ज़्यादा होता है। तो हमको चाहिए रहता है टॉर्क। जहां पर हमको टॉर्क ज़्यादा चाहिए रहता है वहां पे हम gearbox यूज़ करते हैं और gearbox को यूज़ करने से हमको टॉर्क मिल जाता है, जिससे हम किसी भी इक्विपमेंट को अच्छे से चला सकते हैं। अब यहाँ पर से आपको क्लियर हो गया होगा तो कि gearbox ka kya kaam hai. अब बात करते हैं gearbox के रेशियो के बारे में। gearbox का रेशियो, मान लीजिए किसी gearbox का रेशियो है फोर्टी रेशियो वन। इसका मतलब ये है कि अगर gearbox का इनपुट शाफ्ट जो कि मोटर से कनेक्टेड है, अगर वो 40 रिवॉल्यूशन घूमेगा यानी 40 बार घूमेगा, तो उसका जो आउटपुट शाफ्ट है वो एक बार घूमेगा। ये होता है gearbox में gear ratio का मतलब। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप इससे समझ गए होंगे कि gearbox में gear ratio का क्या मतलब है और gearbox ka kya kaam hai. Please like and subscribe if this video.